चोरी करना बुरी बात है, बचपन में हर कोई बताता है, लेकिन सच सच बोलना चोरी वाले किस्से सुनने में बड़ा मजा आता है ना। एंड में चोर पकड़ा गया कि नहीं, इस सवाल का जवाब सुने बिना नींद नहीं आती। और जब इसको फिल्म की शक्ल दे दी जाए तो भैया बॉक्स ऑफिस पे dhamaka मच जाता है, जैसे धूम सीरीज जिसने कमाई के सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए। तो आज फिर से अपने अंदर छुपे बैठे शैतान बच्चे को बाहर निकालिए, क्योंकि एक मजेदार कहानी आपका इंतजार कर रही है, वो भी एकदम फ्री, मतलब चोरी सिर्फ web series में होगी, आपके पैसे सुरक्षित हैं। matsya kaand mx player का नया शो, ये बाहर से जितना देखा देखा सा लगता है, अंदर से उतना ही अलग एंड फ्रेश है। कहानी चोरी की है, लेकिन अपना हीरो चोर बिल्कुल नहीं है। मिलिए मत्स्या से, भाई साहब फिलहाल जेल के अंदर हैं क्योंकि उन्होंने एक पेट्रोल पंप को फूंक डाला था। ऐसा क्यों किया वो आप पता लगाना। अब इनका बाहर निकलने का रास्ता हो चुका है एकदम बंद। लेकिन जेल के राजा हैं पंडित जी, जो कहने के लिए तो क्रिमिनल हैं, खतरनाक जानलेवा, लेकिन दिमाग इनका चलता है चाचा चौधरी से भी तेज। बस यहाँ से शुरुआत होती है गुरु चेले के नए रिश्ते की, जिसमें पंडित जी मत्स्या को महाभारत की कहानी सुनाते हुए खुद की जिंदगी में मिलने वाली हार को जीत में बदलने का रास्ता दिखाते हैं। बस पंडित जी की एक छोटी सी शर्त है, कांड चाहे कितना भी बड़ा हो, लेकिन मार धाड़ और खून खराबा बिल्कुल नहीं। शिकार को गोली मारनी है तो दिमाग की बंदूक से मारो, शोर भी नहीं मचेगा और कानून भी नहीं टूटेगा। पुलिस के हाथ चाहे कितने लंबे क्यों ना हो, सबूत नहीं तो जेल नहीं। तो बस पुराने मत्स्या को मार के एक नए कॉन आर्टिस्ट का जन्म होता है, जो रूप बदलने में एक्सपर्ट है। चेहरे की बनावट से लेकर आवाज की गहराई, एक बंदे के शरीर में अनगिनत लोग रहने लगते हैं। देखो सीधी सिंपल बात है, शो की कहानी वही पुरानी है। हीरो अपने मेन विलन तक पहुंचने के लिए रास्ते में कई सारे चोरों से चोरी करके एंड में अपनी पर्सनल दुश्मनी का हिसाब बराबर करेगा। लेकिन कहानी सुनाने का तरीका वो काफी नया है। स्पेशली जो महाभारत से जोड़कर इसको एक युद्ध वाली शक्ल दी गई है, वो चीज एंड तक दिमाग को उलझा कर रखती है। सबसे बढ़िया है ये हाथ पैर की ढिशुम ढिशुम को दिमाग की चालाकी में बदलना। कोई मारधाड़ नहीं, कोई फालतू डायलॉग बाजी नहीं, दिमाग से लोगों को लूटना, वो भी इतनी सफाई से कि पब्लिक भी कंफ्यूज हो जाए। स्पेशली जो कांड दिखाए गए हैं इस शो में वो अलग तरीके के हैं, जिनके बारे में इससे पहले कहीं भी सुना देखा नहीं होगा आपने। जैसे कि मैच फिक्सिंग हम सब जानते हैं, लेकिन एक पूरे शहर को नए मैच की जगह पुराने मैचेस को आपस में जोड़कर एक नकली मैच दिखाना और हर बॉल पे सट्टा लगा के लाखों करोड़ों कमाना, इसको बोलते हैं चालाकी। पीयूष मिश्रा का जो नरेशन है, जिस तरह से वो मत्स्या की जिंदगी को महाभारत के अलग अलग कैरेक्टर से जोड़कर हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन समझाते हैं, वो शो में लॉजिक और डिटेल्स दोनों का ध्यान रखता है। और पीयूष सर की आवाज गैंग्स ऑफ वासेपुर की यादें ताजा कर देती है। लास्ट में फिर जब हीरो के सामने विलन उससे डबल ताकतवर खड़ा हो जाता है तो बॉस शो का लेवल अपने आप ऊपर चला जाता है। रवि किशन सर कमाल के एक्टर हैं। दिल में एक्साइटमेंट फील होना चाहिए उस सीन के लिए जब फाइनली इन दोनों का आमना सामना होगा। कौन जीतेगा कौन हारेगा, इस सवाल के जवाब का अंदाजा लगाना मुश्किल हो जाता है। वो कहावत सुनी होगी ना, छोटा पैकेट बड़ा dhamaka, बस ये web series उसका परफेक्ट एग्जाम्पल है। आप देखना शुरू करोगे जीरो उम्मीद के साथ और फाइनल एपिसोड तक पहुंचते पहुंचते दिमाग हवा में उड़ने लगेगा।
एक्टिंग में Ravii Dubey ने कमाल किया है। टीवी इंडस्ट्री में इतना टैलेंट देखकर सच में होश उड़ गए हैं बॉस। पहले ब्रोकन बट ब्यूटीफुल में सिद्धार्थ शुक्ला और अब matsya kaand. सास बहू के अलावा टीवी सीरियल्स में काफी कुछ है जिसको हम लोग मिस कर रहे हैं। रवि एज मत्स्य अपने कैरेक्टर के साथ पूरा जस्टिस करते हैं। चोरी से लेकर बदला दोनों चीजों में इमोशंस हैं, फीलिंग्स हैं एंड हम लोग एज ऑडियंस उनसे पूरा जुड़ जाते हैं। तो भैया मेरी तरफ से matsya kaand को पांच में से साढ़े तीन स्टार्स। एक स्टार तो कमाल की राइटिंग के लिए, सस्पेंस, ट्विस्ट सब कुछ मिलेगा। एक स्टार मारधाड़ की जगह दिमाग को सेंटर में डालकर चोरी के रास्ते बदला पूरा करने वाला जबरदस्त कॉन्सेप्ट उसके लिए। एक स्टार मेन कहानी को महाभारत के पैरेलल चलाकर सही गलत के बीच फर्क समझाते हुए चोर की चोरी को जस्टिफाई करना, वो भी पीयूष सर की आवाज में, ये आइडिया मजेदार है गुरु। और हाफ स्टार तो एक्टिंग परफॉर्मेंस का बनता ही है, Ravii Dubey plus Ravi Kishan as lead characters और बाकी लंबी चौड़ी सपोर्टिंग कास्ट, हर कोई अपने रोल में एकदम फिट है बॉस। बात करूं नेगेटिव्स की तो एक स्टार कटेगा काफी सारी जगह पे क्रिएटिव फ्रीडम की आड़ में छुपकर बिना लॉजिक वाले सीन्स घुसाने के लिए। और हाफ स्टार क्लाइमेक्स को थोड़ा जल्दी में लपेटकर छोटी छोटी डिटेल्स को इग्नोर मारने के लिए कुछ सवाल छूट गए हैं जिनका जवाब मिलना चाहिए था। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.